Hi friends, welcome to my channel Stock Rider. So friends, stock analysis video में आपका स्वागत है। तो आज हम एक और स्टॉक के बारे में बात करेंगे और उसकी एनालिसिस करेंगे। तो स्टॉक का नाम है अपोलो टायर्स। 52 वीक का हाई है इसका 261, 52 वीक का लो है 105। क्वांटिटी ट्रेड हुई है छप्पन लाख बयालीस हज़ार एक सौ इक्यावन। डिलीवरी क्वांटिटी है इक्कीस लाख उन्यासी हज़ार दो सौ तिरासी। परसेंटेज ऑफ डिलीवरी है thirty eight point six three. Stock के बारे में बात करते हैं। मार्केट कैप है इस स्टॉक की चौदह हज़ार अस्सी करोड़, डेट है छः हज़ार चार सौ चौंतीस करोड़, प्लेज परसेंटेज है four point nine six percent. Share holding pattern की बात करें तो प्रमोटर्स ने अपनी जो शेयर होल्डिंग है वो कम की है 40.57 से 37.60। एफ आई आई ने इसमें बढ़ाया है अपना स्टेक 21.04 से 22.87। डी I I ने कम किया है 21.83 से 15.66। गवर्नमेंट का स्टेक सेम है, लेकिन रिटेलर्स की जो हिस्सेदारी है वो बढ़ी है 14.81 से 22.30। बात करते हैं इस स्टॉक की न्यूज़ की, तो न्यूज़ ये है एम के ग्लोबल फाइनेंशियल ने इस स्टॉक का टारगेट 290 दिया है और ये 28 ऑफ जून की न्यूज़ है। अभी इस शेयर में कोई ऐसी न्यूज़ आई नहीं है। ये न्यूज़ आप जाके पढ़ सकते हैं, मनी कंट्रोल पे इसकी ये न्यूज़ है। लेकिन अभी जो ये स्टॉक का ये है स्टॉक का वन डे का चार्ट। अगर यहाँ आप ये देख रहे हो कि डिविडेंड, तो 15 जुलाई को इस शेयर ने अपना डिविडेंड डिक्लेयर किया है 3.5 यानी साढ़े तीन रुपये पर शेयर इसने डिविडेंड डिक्लेयर किया है। अभी इसकी आर एस आई चल रही है 41, जो मार्केट का सेंटीमेंट है, मार्केट नेगेटिव थी कल, उसके बाद में ये शेयर थोड़ा नीचे आया। जहाँ पे आपको ये एरोज दिख रहे हैं, ये इसका एक सपोर्ट है, सपोर्ट है इसका 219 पे, और उसके बाद में नीचे का सपोर्ट है इसमें 198 के आसपास में। तो अभी जो लोग इस स्टॉक में बाइंग की अपॉर्चुनिटी देख रहे हैं तो वो स्टॉक को 219 पे अगर ये आता है तो आप बाय कर सकते हैं। अगर कल के ट्रेडिंग सेशन में अगर ये स्टॉक अपने लो, जो लो है इसका 220.25 जो इसने कल लगाया था, इस लो को क्रॉस करके ऊपर जाता है तो आप इसमें तब भी एंट्री ले सकते हैं। बहुत बड़ा गैप डाउन हो, बहुत बड़ा गैप अप हो, आप अवॉइड करना, पहले शेयर को अपने सपोर्ट लेवल पे आने देना। आप करंट मार्केट प्राइस पे ही बाय कर सकते हैं, क्योंकि कुछ लोग बहुत जल्दी में होते हैं जिनको फटाफट जल्दी से बाय करना होता है, तो वो लोग करंट मार्केट प्राइस पे ही जाके इस स्टॉक को बाय कर सकते हैं। स्टॉक की जो आर एस आई है वो बता रही है अभी ना ये ओवर ओवरबॉट जोन में है ना ओवरसोल्ड जोन में है। यहाँ पे ही पहले इसी आर एस आई के आसपास में आया था, फिर से दोबारा इसी आर एस आई के आसपास में आ रहा है। जहाँ पे ये एरोज़ हैं वो इसका सपोर्ट है 219 का। ऊपर के टारगेट्स, फर्स्ट टारगेट 240 का रहेगा, दूसरा टारगेट 260 का रहेगा। तो आप इस स्टॉक में एंट्री ले सकते हैं ईजिली और आपको स्विंग ट्रेड की स्ट्रेटजी में three to five percent profit जहाँ भी दिखे वहाँ पे आप इस स्टॉक में एग्जिट कर सकते हैं अपना प्रॉफिट बुक करके। नीचे अगर ये इसने अगर ये और नीचे आता है दो दो सौ उन्नीस के और भी नीचे अगर ये आ जाता है स्टॉक, तो इसका जो बहुत बड़ा सपोर्ट है वो 205 के आसपास में है। तो स्टॉक पे आप अपनी नज़र रखना, 205 पे मुझे नहीं दिखता कि अभी स्टॉक यहाँ पे आ पाएगा, बट मार्केट है, कुछ भी पॉसिबल है, कुछ भी हो सकता है। नीचे 205 के बाद में नीचे 198 का भी सपोर्ट है इसका। सो फ्रेंड्स, ये बेस्ट एनालिसिस थी मेरी इस स्टॉक के बारे में। वीडियो अच्छी लगी हो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, कोई क्वेरी क्वेश्चन है आप कमेंट कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। So thank you friends, thanks a lot, bye bye for now.